Welcome to Fun Doo Testers. आज हम पढ़ाई करने वाले हैं system testing के बारे में। आज आज हम देखेंगे system testing क्या है। लोग उसे एंड टू एंड testing भी बोलते हैं, तो वो हम समझेंगे एंड टू एंड testing क्या है विथ real-time tinder के एग्जाम्पल के साथ। तो मिलते हैं छोटा सा इंट्रो के बाद। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।
Camera rolling action.
So basically system testing क्या होता है कि जैसे हमारा कोई भी बड़ी कंपनी है तो उसमें अलग-अलग तरीके से डिफरेंट मॉड्यूल होता है और अलग-अलग मॉड्यूल पे डिफरेंट डिफरेंट टीम्स काम करती है। तो जैसे ही वो कंप्लीट मॉड्यूल रेडी हो जाता है तो वो हायर एनवायरनमेंट में सेंड करते हैं और वहाँ पे सारे module, for example A module है, बी मॉड्यूल है, सी मॉड्यूल है, वो सारे मॉड्यूल टेस्ट हो गया, वो इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं। उसके बाद वो क्या करेगा कि जो ऊपर वाला लेयर है वहाँ पे उसको सर्वर पे डिप्लॉय करेगा कोड, और सारे मॉड्यूल उसके साथ इंटीग्रेट हो गए और वो इंटीग्रेट हो जाएगा तो वो पूरा सिस्टम बन जाएगा। सब मॉड्यूल मिलकर एक पूरा सिस्टम बन जाएगा। तो वो सिस्टम को टेस्ट कर जब करते हैं उसको हम बोलते हैं system testing. हम एंड टू एंड सारी सर्विसेज और जितने भी मॉड्यूल है पूरा एप्लीकेशन हम एंड टू एंड यूज करते हैं, तो उसको बोलते हैं system testing. तो हम समझते हैं tinder के एग्जाम्पल से। सो बेसिकली tinder क्या है? tinder एक डेटिंग एप्लीकेशन है। tinder एक डेटिंग एप्लीकेशन है। तो टिन-, tinder में बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पे मेरे पास दो यूज़र है, एक यूज़र ए है और एक यूज़र बी है। तो tinder में सबसे पहले क्या होगा कि मेरे मैं साइन अप करूंगा या अपना प्रोफाइल क्रिएट करूंगा, उसके अलावा तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। This is my basic need, ठीक है। तो जब मैं प्रोफाइल बनाऊंगा या यूज़र प्रोफाइल बनाऊंगा या साइन अप करूंगा तो यहाँ पे एक साइन अप की सर्विस होती है, वो साइन अप की सर्विस में हिट करूंगा तो वो डायरेक्टली वो एप्लीकेशन होता है ना, वो छोटे-छोटे माइक्रो सर्विसेज के टुकड़े होते हैं। एक छोटा सर्विस हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, तो हर एक सर्विस पे डायरेक्टली क्लाइंट से तुम हिट नहीं कर सकते। मतलब, मतलब क्या हुआ कि ये मेरा क्लाइंट है, ये मोबाइल एप्लीकेशन है, तो मैं जैसे मोबाइल एप्लीकेशन पे ऐसे ही साइन अप पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे एक साइन अप सर्विस होती है। ये मान लो ये मेरी साइन अप सर्विस है और साइन अप सर्विस के साथ एक डेटाबेस इंटीग्रेट होता है। तो एक्चुअल में क्या होगा कि अब हर एक बंदा एक साथ लाखों लाखों बंदे साइन अप करेंगे tinder पे, तो ये सर्विस बैठ जाएगी। तो उसके बहुत अलग-अलग सॉल्यूशंस होते हैं, उसमें हम जाने वाला नहीं है। तो बेसिकली कि यहाँ पे क्या होता है कि गेटवे होता है, हम जो भी, जो भी मैं एपीआई हिट करूंगा वो गेटवे थ्रू साइन अप में जाएगी और यहाँ पे यूजर प्रोफाइल बनेगा, यहाँ पे पूरा डेटा स्टोर होगा। अ, जो भी डेटा मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, लेट से एक यूजर नेम है, मेरा ईमेल आईडी है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, तो वो सारा डेटा स्टोर होगा और डेटाबेस में यहाँ पे बेसिकली डेटाबेस है और इसमें पता चलेगा कि ये बंदे की प्रोफाइल बन गई। अब जैसे ही प्रोफाइल बन गई उसके बाद मैं फोटोज अपलोड करूँगा, तो अगेन एक एपीआई मैं हिट करूँगा अपडेट, लेट से अपलोड फोटोज। तो अपलोड फोटोज की एक एपीआई है, मैं यहाँ पे फोटो अपलोड करूँगा अपने मोबाइल से और वो यहाँ पे जाएगा। और ये मेरा दूसरा सर्विस है अपलोड फोटो या फोटोज के एक सर्विस है। तो यहाँ पे बेसिकली फोटोज अपलोड हो गए और उसके साथ एक डेटाबेस इंटीग्रेट होगा, ये अपलोड सर्विस का डेटाबेस। सिमिलर वे में जब फोटो अपलोड हो गया तो उसके बाद कौन सी बारी आएगी कि अब मैं प्रोफाइल सर्च करूँगा। तो मैं लड़का हूँ तो मेरी रिक्वायरमेंट क्या है कि मैं कोई लड़की की प्रोफाइल खोजूंगा। तो बेसिकली क्या होगा कि बहुत उसमें भी बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं, फिल्टर होते हैं, पता है सबको। तो वो फिल्टर क्या हो सकते हैं, वो बहुत सारे क्राइटेरिया। तो फिल्टर के हिसाब से मैं प्रोफाइल चूज करूँगा, क्योंकि अगर मेरे को मैच मिल जाता है तब तो बात बन गई, तो लेकिन मैं लड़की को मिलने जाऊँगा तो अगर मैं बेंगलोर में रहता हूँ या मैं मुंबई में रहता हूँ और मेरे को लड़की मिली अमेरिका की या मेरे को लड़की मिली मुंबई वाले को लड़की मिली बेंगलोर की, अब जान पहचान नहीं है, कोई बंदा अपना इतना पैसा खर्च करके वहाँ पे मिलने जाने वाला तो है नहीं, तो क्या होगा कि उसका कुछ ना कुछ फिल्टर क्राइटेरिया होगा। तो लेट से मैं यहाँ पे मुंबई में रहता हूँ तो मेरा क्राइटेरिया होगा कि मेरे को प्रोफाइल चाहिए। सबसे पहला मेरा क्राइटेरिया कि जो लड़की मुंबई में रहती है उसकी मैं प्रोफाइल सर्च करूँगा। दूसरा क्राइटेरिया क्या है कि एज ग्रुप के हिसाब से मैं जाऊंगा। तो लेट से एज ग्रुप हो गया 25 टू 30, ये मेरा इंटरेस्ट है, तो उसके हिसाब से मेरे को यहाँ पे प्रोफाइल में सजेशन आएगा। उसके बाद मेरे को लड़की, लड़की की प्रोफाइल में सर्च करूंगा या गर्ल्स की प्रोफाइल सर्च करूंगा, तो ये मेरा एक क्राइटेरिया होगा कि I am interested in the female. तो ये तीनों फिल्टर क्राइटेरिया होने के बाद ये सारे प्रोफाइल का मैं यहाँ पे मैच का एक सर्विस होगा, ये मैच सर्विस मैं यहाँ पे हिट करूंगा, मैच सर्विस, और इसका भी एक डेटाबेस होगा। तो यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट है, ये मेरा फिल्टर क्राइटेरिया है, उसके हिसाब से ये, ये यहाँ पे ये सर्विस के पास डेटा आएगा। तो वो डेटा का मे बी साइन अप से आएगा या प्रोफाइल की जो प्रोफाइल की जो सर्विस होगी, प्रोफाइल की सर्विस में हमने सबने फोटो सब डिटेल्स अपलोड किया है। यहाँ पे एक प्रोफाइल की सर्विस है, तो यहाँ पे मेरा मैं ये सर्विस को मैच की सर्विस को जो भी डेटा चाहिए वो यहाँ से मिल जाएगा। तो उसके हिसाब से एक डेटाबेस क्वेरी रन होगा कि select star from blah blah blah, city should be this, age group should be this और जेंडर शुड बी दिस। तो बेस्ड ऑन दैट मेरे को वो प्रोफाइल्स यहाँ पे मिल जाएगी और ये सर्विस मेरे को प्रोफाइल रिटर्न करेगी और मेरे डिस्प्ले पे प्रोफाइल दिखेगा, सारा का सारा जो भी इंटरेस्टेड हूँ वो प्रोफाइल दिखेगा। उसके बाद अगर प्रोफाइल मिल गई और मैच हो गया तब तो कॉन्ग्रेचुल-, कॉन्ग्रेचुलेशंस, बात बन गई। तो क्या होगा कि तब ये सारा डेटा वो एक जगह पे स्टोर होगा। तो लेट से यहाँ पे एक मैच डेटा की सर्विस है, मैच डेटा की एक सर्विस है और उसके साथ भी डेटाबेस इंटीग्रेटेड है। तो यहाँ पे मैं कॉल करूंगा मैच डेटा एपीआई को।
और जब भी मेरे को चैट करना है या जो भी मेरा मैच हो गया वो सारा डेटा यहाँ पे स्टोर होगा। और कैसे स्टोर होगा, तो मतलब वो एक यूनिफॉर्मली टेबल बनेगा कि यहाँ पे आ, ये प्रोफाइल ए है और प्रोफाइल बी, इसका मैच किसके साथ हुआ, तो ए का मैच बी के साथ हुआ, फिर ए का मैच सी के साथ हुआ, उसका कुछ बेसिक डिटेल्स होगा, तो उसके हिसाब से डेटाबेस बनेगा। और जब भी मैं हिट करूँगा तो यहाँ पे वो एपीआई से यहाँ पे मेरे को ये डेटा मिल जाएगा। तो ये हो गया। तो अब मैं अब उसके बाद एक और सर्विस भी हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे एक मैसेज की सर्विस है कि अगर मैच हो गया और मेरे को मैसेज करना है तो मैं किसी को मैसेज करूँगा। तो यहाँ पे लेट से मान लो एक मैसेज की सर्विस है। तो ऐसे मोटा मोटा tinder का एप्लीकेशन काम करता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि अब मेरे को tinder का एप्लीकेशन टेस्ट करना है तो मैं टेस्ट कैसे करूँगा। तो सबसे पहला मेरा क्राइटेरिया क्या होगा कि लेट से मैं सबसे पहले साइन इन साइन इन करूँगा। साइन इन कर लिया, उसके बाद मैं फोटोस अपलोड करूँगा। फोटोस अपलोड कर लिया, उसके बाद मैं क्या करूँगा तो कि मेरी प्रोफाइल अपलोड करूँगा। प्रोफाइल में सब डेटा डालूँगा, इंजीनियर हूँ, डॉक्टर हूँ, इतना मेरी सैलरी है, जो भी मतलब लड़की को दिखाना है वो सारी प्रोफाइल मतलब मैं इंफॉर्मेशन डालूँगा। उसके बाद फोर्थ क्या आ गया तो कि मैच करूँगा, वो प्रोफाइल को स्वाइप करूँगा, लेफ्ट राइट वो सब करता रहूँगा। तो ये मेरा, और मैच हो गया तो मैं यस करूँगा, अदरवाइज नो करूँगा। तो नो करूँगा तो वो रिजेक्ट हो जाएगा, वो फिर मेरे प्रोफाइल में नहीं आएगा, वो कहीं स्टोर हो जाएगा कि ये लड़का ये लड़के में इंटरेस्टेड नहीं है। अगर मैं, मैं राइट करता हूँ, मैं उसमें इंटरेस्टेड हूँ, तो वो डेटा यहाँ पे मैच डेटा में स्टोर हो जाएगा। तो ये मेरा हो गया पहला टेस्ट केस। ये सिस्टम टेस्ट है, ये मैं कैसे बोल सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं चार सिस्टम को यूज़ कर रहा हूँ। साइन अप की अलग माइक्रो सर्विसेज है, अपलोड फोटोज की अलग माइक्रो सर्विसेज है, प्रोफाइल की अलग माइक्रो सर्विसेज है एंड मैच डेटा के अलग माइक्रो सर्विस है। तो सारे एप्लीकेशन को, सारे मॉड्यूल्स को मैं इंटीग्रेट कर रहा हूँ यहाँ पे। तो ये मैं बोल सकता हूँ कि ये मेरा पहला टेस्ट हो गया। अब दूसरा टेस्ट क्या है, मान लो मैच हो गया मेरा, अब मेरे को उसको मिलना है लड़की को, और मैं उसके साथ चैट करना चाहता हूँ और उसको डेट करना चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा कि मेरा क्या टेस्ट बनेगा कि मैं एप्लीकेशन लॉन्च करूँगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे पहले साइन अप किया है। अब ऑटोमेशन सूट में या वो एंड टू एंड फ्लो चलता है, तो अगर एक बार मैंने साइन अप कर दिया तो बार बार वो साइन अप करने की ज़रूरत नहीं है। अगर अगर फिर से ये टेस्ट केस एग्जीक्यूट करना है तो मैं कर सकता हूँ, लेकिन बार बार क्योंकि अगर मैं करूँगा तो एग्जीक्यूशन में डिले हो जाएगा। तो मैं एप्लीकेशन को लॉन्च करूँगा, उसके बाद यूआई में मेरे को एक मॉड्यूल दिखेगा कि ये मैच है। यहाँ पे जो भी मेरा मैच का जो है, जो भी इंटरेस्टेड है, दोनों साइड से इक्वल इंटरेस्टेड है, वो प्रोफाइल मेरे को यहाँ पे दिखेगी। तो नेविगेट टू मैच मॉड्यूल, उसके बाद मैं उसको मैसेज करूँगा। तो मेरा थर्ड होगा मैसेज टू मैच प्रोफाइल। तो ऐसे मैं अलग-अलग उसमें एंड टू एंड टेस्ट बना सकता हूँ।
तो ये हो गया एक मोटा मोटा system testing का फ्लो। आपको समझ में आ गया कि system testing कैसे करते हैं। लेकिन अभी भी आपको एक क्वेश्चन होगा आपके दिमाग में कि मैं बोल रहा हूँ बार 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 बोल रहा हूँ कि हर एक मॉड्यूल इकट्ठा होकर एक बड़े सर्वर में जाएगा, तो वो क्या है बेसिकली होता क्या है रियल टाइम में? कंपनियों में स्प्रिंट के हिसाब से लोग काम करते हैं और अलग अलग स्प्रिंट हो गया, अलग अलग टीम हो गया। मान लो दस टीम है कंपनी में, या मॉड्यूल्स के हिसाब से टीम हो गया, या कोई कंपनी में मेजर मेजर मॉड्यूल के हिसाब से टीम हो गया। तो मान लो यहाँ पे मेरे पास अलग अलग टीम्स है। तो मेरा पहला टीम है साइन अप का टीम। तो एक एक टीम है, डेडिकेटेड बंदे होते हैं जिसमें दो तीन डेवलपर है या दो तीन टेस्टर है, वो क्या करेंगे, साइन अप फंक्शनैलिटी पे थरो testing करेंगे। अब उसमें होगा क्या कि ये testing करने के लिए उसको एक सर्वर चाहिए, तो यहाँ पे दो सर्वर होगा, एक डेवलपमेंट सर्वर होगा और यहाँ पे एक testing सर्वर होगा। तो इसमें क्या होगा कि जब डेवलपर काम करेंगे तो डेव सर्वर में उसका जो कोड है वो डेव सर्वर में डालेंगे और उसके ऊपर कोडिंग करते रहेंगे, अलग अलग फिक्स करेंगे, बग फिक्स करेंगे, ये सब होता रहेगा। और दूसरा आएगा testing सर्वर। तो ये डेव का जैसे ही कोड रेडी हो गया, ये साइन अप के माइक्रो सर्विसेज रेडी हो गई, तो वो क्या करेंगे, ये testing की जो सर्वर है, testing का सर्वर, उसमें ये कोड डिप्लॉय कर देंगे। तो वैसे ही हर एक जगह पे प्रोसीजर होता है, हर एक जगह पे डेव एनवायरनमेंट हो गया, हर एक जगह पे टेस्ट एनवायरनमेंट आएगा यार, और उसके हिसाब से भी डेटाबेस होगा, डेवलपमेंट का अलग से डेटाबेस होगा, testing का अलग से डेटाबेस होगा, या ऐसा भी हो सकता है कि दोनों एनवायरनमेंट एक ही डेटाबेस को पॉइंट करते हैं। जैसे हमारे घर में एक बाइक है तो मैं और मेरे भैया दोनों एक ही बाइक यूज़ करते हैं, तो क्या हो गया कि एक डेवलप यहाँ पे मैं हूँ और ये मेरा भाई है और बाइक हमारे पास एक ही है, तो दोनों एक यूज़ कर सकते हैं। या अलग अलग फैसिलिटी है कंपनी के पास, या मेरे पास फैसिलिटी है कि मैं दो बाइक खरीद सकता हूँ तो मैं दो बाइक रखूंगा, तो दोनों अलग अलग यूज़ करेंगे। उसके बाद ये ऐसे अलग अलग होता है। अब सब मॉड्यूल्स रेडी हो गया, यहाँ पे ये मॉड्यूल रेडी है, अपलोड फोटोज रेडी है, मैच सर्विस रेडी है, मैच डेटा रेडी है, मैसेज वाला मॉड्यूल भी रेडी है, प्रोफाइल वाला मॉड्यूल भी रेडी है, सब मॉड्यूल रेडी हो गया। तो एक कंपनी के बीच में एक मिड लेयर का एक सर्वर होता है। तो वो सर्वर क्या होता है कि ये जो सर्वर है उसके उससे ज़्यादा उसकी कैपेसिटी होती है, क्योंकि यहाँ पे तो एक ही माइक्रो सर्विसेज या एक ही कंटेनर है, तो उतना स्पेस या फ्रीको सर्वर की कैपेसिटी उतनी नहीं चाहिए। लेकिन जो बड़ा जो सर्वर होता है उसमें कैपेसिटी ज़्यादा होती है। तो मान लो यहाँ पे एक बड़ा सर्वर बड़ा सर्वर आ गया, तो सब टीम्स यहाँ पे अपना कोड डिप्लॉय करेंगे, अलग अलग टीम यहाँ पे अपना अपना कोड डिप्लॉय करेंगे। और ये सर्वर को कोई नाम दिया होगा, मान लो ये सर्वर को मैंने नाम दिया है स्टेजिंग एनवायरनमेंट। तो स्टेजिंग एनवायरनमेंट में क्या होगा कि यहाँ पे एक डेडिकेटेड टीम होगी टेस्टर की। यहाँ पे मान लो या ऑटोमेशन रन करते हैं, हर एक टीम का कोड यहाँ पे लिखा होता है और वो अपने हिसाब से ऑटोमेशन रन करते हैं, या फिर डेडिकेटेड टेस्टर हो गए कि वो सिर्फ स्टेजिंग एनवायरनमेंट में testing एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं।
तो ये हो गया। उसके बाद कोई कंपनी में क्या होगा कि बड़ी कंपनी है या एमएनसी कंपनी है, उसमें और भी आगे ये अगर यहाँ से टेस्टर ने साइन ऑफ दिया तो मैनेजमेंट है या हायर मैनेजमेंट या स्टेक होल्डर वो एप्लीकेशन को टेस्ट करेगी या वो वेरीफाई करेगी कि वो चल रहा है नहीं चल रहा है। क्योंकि मैं एप्लीकेशन का ओनर हूँ तो मेरा हक बनता है ना, मैं ऐसे तो किसी को नहीं दे दूंगा या क्लाइंट को तो नहीं दे सकता हूँ। तो वो लोग देखेंगे कि भाई एप्लीकेशन चलती है या नहीं, तो वो बीच में एक और सर्वर डाल देंगे। यहाँ पे एक सर्वर डाल दिया, उसको नाम दिया प्री प्रोड मतलब, और इसको इसके बाद एक फाइनल सर्वर आएगा या ये प्रोडक्शन सर्वर है। तो यहाँ ये जो सर्वर है ना, ये सर्वर से सब यूजर एप्लीकेशन को यूज करते हैं, यहाँ पे मल्टीपल यूजर्स होते हैं। तो प्री प्रोडक्शन और स्टेज सर्वर क्या हो गया कि ये exactly similar to production server होगा। अब थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा क्योंकि यहाँ पे लिमिटेड यूजर है तो उतनी कैपेसिटी या बैंडविड्थ नहीं चाहिए सर्वर की। यहाँ पे भी लिमिटेड बंदे यूज करेंगे, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करेंगे, लाखों यूजर आके एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे, तो ये सर्वर थोड़ा बड़ा कैपेसिटी का हो जाएगा। तो ऐसे एप्लीकेशन को जब बन जाता है तो बड़े सर्वर में वो डिप्लॉय करते हैं, मतलब similar to the production environment, और यहाँ पे system testing की जाती है। system testing के बारे में अब मेरा एक क्वेश्चन आपसे है कि मैं आपको सिनेरियो देता हूँ, आपको मुझे बताना है कि आप system testing कैसे करोगे। तो मान लो सिनेरियो मेरा ये है कि मैं डे टू डे ट्विटर या Facebook यूज़ करता हूँ। तो Facebook में क्या है कि मैंने सबसे पहले साइन अप किया, उसके बाद मैं लॉगिन करूँगा, लॉगिन करूँगा उसके बाद मैं फ़ोटो अपलोड करूँगा या स्टेटस अपलोड करूँगा या किसी को लाइक करूँगा, कमेंट करूँगा। ये मैंने पहली बार हो गया, तो ये मेरा पहला सिनेरियो हो गया। अब मेरा दूसरा सिनेरियो क्या है कि मेरे को स्टेटस अपलोड करना है या लेट से पेज में देखना है या मेरे को वीडियो का जो मॉड्यूल है वहाँ पे जाके वीडियोस देखना है। तो पहली बार मैंने साइन अप कर दिया, अब रियल टाइम में मैं यूज़ कर रहा हूँ तो मैं सीधा क्लिक करूंगा और एप्लीकेशन लॉन्च हो जाएगी, मुझे साइन अप के लिए नहीं पूछेगी या मुझे लॉगिन के लिए नहीं पूछेगी। तो ये दोनों का सिस्टम टेस्ट केस कैसे लिखोगे? पहले सिनेरियो में मेरे को प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करना है, दूसरे सिनेरियो में वीडियोस देखना है। आप मुझे इसका जवाब कमेंट सेक्शन में बताइए। आशा रखता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपको सब समझ में आ गया। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं आपको खुशी खुशी उसका आंसर दूंगा। और यहाँ पे testing का बेसिक फंडामेंटल्स खत्म होते हैं और अगले लेक्चर से हम पढ़ाई करने वाले हैं एक्चुअल testing के बारे में। हम स्टार्ट करेंगे स्मोक testing से, और जो भी testing का एक testing परफॉर्म किए जाते हैं रियल टाइम इंडस्ट्री में, वो सारे testing का हम बातें करने वाले हैं या पढ़ाई करने वाले हैं कल से। तो मिलते हैं सबको कल, और उसके पहले वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.